Good morning friends, आजचे लेक्चर मदे आपन बगना रहा है, Rectangle to Polar Convergence, नानी Polar to Rectangle Convergence जाड़े सापने ला कुटलाए सिमेट्रिकल लेचे कालकुलेशन कारा जासे, त्याड़े सापने ला दोनी Convergence यूज़ कुरून नुमरीकल सॉल करा जाए, तो फर्स्ट जो फर्म हाए, तो कुंता है तुम्सा Rectangular Form, Rectangular Form मत यूज़ एक्वेशन काया जाता, V of T इक्वल टू X plus J Y, हा कुंता फर्म जा तुम्सा Rectangular Form, जेकंड जो होता तुम्सा Polar Form, तो आपन यहला नुटेशन काया जो करतो, V of T equal to R at an angle Phi, यहादा तुम्सा Polar Form, तो अन्था Rectangular Form मंजे काया है तो के एकादी AXIS Coordination System जे मन तो आपन जेला, ओके, तीज़र इतप्रजेंट आसिल, अन्तिज़र काया करतो आपन एकादा Force जे दिला आसिल, Resultant, ओके, समझा, Resultant किती है, और अन्तिज़र एंगल किती दिले ले तो महला देतना एंगल दिले ले, 5, ओके, तेरह एंगल जो 5 आस तो तो आसिल, Resultant Force, तो आपने रिजोल कर रहा है, कुट, इकड़े X-axis है, या सेडला Y-axis है, दोनी सेडला आपन जेला, रिजोल करतो, जावेस हार Resultant Force आपन मेजर करताने, X-axis ला, मेजर करतो, ते आवेस काया सता, Summation of X, इकवल टु काया तो, R Cos 5, जावेस जो आपन मेजर करत कॉस मेजर करतो, जावेस, Resultant जो आए, फोर्स, तो आपने X-axis होबत मेजर करतो, ते आवेस तो कसा आपने तो, R Cos 5, आणि ते जर आपना है, फोर्स, रिजोल केला, कुट, जोबत, Y सोबत, Axis सोबत, तो काया इल, Summation of Y इकवल टु काया तो, R Sin 5, तो आपने जाला ते जो values, मंजे काया है, कितला जो X-component है, बरो बरो है, Summation of X, X-component काया है, V of T, इकवल टु, R, X-component ची value काया है, R Cos 5, प्लस, J, next काया है, Y ची value किती है, Y ची value आए, R Sin 5, हे जाला तुमसा coordinate system, है जा तुम्हें, है वैल्यू जाहे ते इतला एक्वेशन में दे पूट केला, ते equation काया है, V of T, इकवल टु, R Cos 5, प्लस, R, Sin 5, हे चा तुम दोनी में, डोनी टर्म्स में, R काय जाला, तुम्हें, comment जाला, तेला आपन आसा ही लिए शुकतो, Cos 5, प्लस, J, Sin 5, जे है काया है, तुम्हें, इमेज जेरी, लेटर है, ते चाम आपन इता, इमेज जेरी पार्ट प्लस, पॉलार फॉर्म, अनि, हा सेकंड ज़ो हाई, हाखोंता है, तुम्हें, प्लार फॉर्म, तशा equation काये, V of T, इकवल टु, R, Sin 5, आता, लग्शा ठवा की, हा जो रेक्टेंगलर फॉर्म होता, अपला इतला, equation ली तना, हेसे कंसेडर खरा, V of T, इकवल टु, R, Cos 5, प् at an angle 5 मंजे इता value कशा ची find out कराईची तुमाला first r ची calculate कराईची ठीक है तो javis तुमाला r calculate कराईची त्यावस r equal to formula काया है under square root of x square plus y square आता x काया कराईची आश्या पदेतीन तुमाला r calculate करता हील मंजे consideration करताना काया करा r equal to x square plus y square काया आणि second काया find out कराईची phi javis calculate कराईची त्यावस phi equal to tan inverse of y by x हा formula यूज करा तुमाला y given आसेल आणि same तुमाला x पन given आसेल यह formula यूज phi equal to tan inverse of y by x हा formula यूज कराईची तुमाला 5 चे पन calculate करता हील हे जाला तुम्हा rectangle to polar conversion करताना हे दोन formula तुमाला use कराईची बट आथा second condition मदे काया तुमाला given देताना काया काया फक्त r दे लेलाए आणि 5 दे लेलाए हेचा conversion कशाद कराईची तुमाला rectangular form मदे आथा rectangular form कुन तास तो v of t equal to x plus j y आथा formula तुमाला convert कराईची x plus j y मदे बट तुमाला आथा x ची value महीति है का नाई महीति है आथा x ची value महीति है अपने x equal to काय दे लेलाए r cos phi बड़ो बड़े मज़े x equal to formula काय होता अपला r cos phi आणि y equal to काय होता r sin phi आथा हेचा मदे तुमाला r पन महीति आशिल polar form मदे आणि 5 ची पन value महीति है अशिल हे जा उन तुमाला काय करता है x ची पन value calculate करता है आणि y ची पन value जी आशिल ते पन calculate करता है आणि हाज या value जी तिल तुमाला काय कराएचे डारेकली इतब पुट अप कराएचा आणि तुमाला rectangle to polar conversion तिता solve कराएचे ओके आणि ची पन नुमेरिकल बगूंग्यूग आणि नुमेरिकल में फर्स्ट है एक्जाम्पल ची पन फर्स्ट है समझा एक form जी लेला है तुमाला 8 प्लस J 6 हाँ form जीला है आणि यहला काय सांगेले तुमाला convert in polar form आणि गिवन फर्स्ट में तुम्चा रेक्टेंगलर फर्स्ट में कश्या मोड़ो तो X प्लस J Y यह टर्म्स में ते यह टर्म्स प्रजेंट आएच मंझा आता समझा आइंसर में काय लेचा आपनेला गिवन डेटा काय है A इक्वाल टु दिला 8 प्लस J 6 हला आज़र आपनेदर फर्म्स होब एक्वाल केल है A इक्वाल टु कायल X प्लस J Y हाप फर्म्स आपला मैंझ X इक्वाल टु किती वैल्य वाल्य है 8 ए आने y एकोल टो किती है 6 आता हेला कन्वर्ट कशाद कराईच होता अपनेला यहाँ फॉर्मला कन्वर्ट करताना फॉर्म कुनता है आपला पोलर फॉर्म आर अटाइन अंगल 5 मैं आवज तो मला आरची वैल्यू फारिणड़ कराईची तो मला काई सांगीर उता आर इकोल टो फॉर्मला काई उचका राईचा है अंडर स्क्वर्ट आफ एक स्क्वर्ट प्लस य स्क्वर्ट आता अंडर स्क्वर्ट आफ एक स्क्वर्ट आफ एक स्क्वर्ट किती 64 प्लस नेक्ट वाई चा मंजे 6 स्क्वर्ट किती 36, यह दुनीच addition केलती है, किती हिल, under square root of 100, अगि under square root of 100 स्क्वर root काल लाथ किती हिल, 10, मंज़ा r equal to किती हाल, 10, ओके, next value काश्या ची find out कराया जाता, r find out केला आपन, next होता आथा 5, remaining 5 ची value जावार्स तो माला calculate कराया जी, ते आवाज काहिल, 5 equal to, tan inverse of formula काया जा, y by x, फाइला 5 as it is, tan inverse as it is, आणि y ची value केती है, y ची value केती हिल, 6 divided by 8, 6 by 8, आथा एक solve करतां जा तुम्हा लागा कालेचे, scientific जी calculator साहिता, आपन इंजिनेरिंग साथी नार्मली जी, यह उसको तो आशा टाइप जे, Casio 991 XS, EMS, हे जे कैल से आए, हे तुम्ही परचेस करा मार्केट मादून, हानि हे जे उट्वलाइजेशन जावाज, आपन इंजिनेरिंगें के ओं, कुटलाई पेपर मदे आपनुम्ही करूँ शेकता, ठीके, आता हे जे तुम्हाला टैन ओगरे फंक्शन देले लाए, तो आता हे ते कैल्कुलेट काया कराएजे, अपनला टैन इंवर्स ओफ Y by X है, आई Y by X जे वाल्यू करेटे 6 by 8, आता हे जे जे सॉल्ट कराएजे, त्यावालाज काया कराएजे, शिफ्ट दाबुन, टैन प्रेस कराएजे मुझे काया हेता, टैन इंवर्स, पुड़ा काया, ब्रैकेट मदे 6 डिवाइद बाए 8, आन इकोल्ट के लाएजे हे जे वाल्यू जे तैन इंवर्स ओफ, स्वाल्यू आजी, 36.86 डिग लिए, मंझे यह जाले तुम्हा, 5, महा यहला कन्वर्ट के लाएजे आपला फाइनल आइंसर काया हे आले, A इकोल्ट के लाएजे, 8 प्लस, J6, यहला कन्वर्ट के लाएजे आपलार फोर्म मदे आइंसर काया हे ले, R ची वैल्यू आले, 10 अटन आगल, 36.86, यहाला तुम्हा, आजी आजी, आजी आपलार फोर्म मदे लाएजे, रिक्टैंगल टू, पोलार कन्वर्ट कराएजे, आथा आपन सेम काय करू, पोलार टू, रिक्टैंगलर कन्सिडर करू, पोलार ची वैल्यू काय करू, आपन हे 10 पॉइंट, सेम कन्सिडर करू, सेम आथा नेक्स न्यूमेर के लाएजेल, आपन गेतन काय करू, 10 अटन अंगल, 36.86 ग्यू, कन्वर्ट इन कश्या मदे कराएजे, आपन गेला, रिक्टैंगलर फॉर्म मदे, ओके, आतना या फॉर्म ला जाओ, तुम ऑले, ए सेम आटन गेला तुम्हा, आता रिक्टैंगलर फॉर्म ममदे, पोलर फॉर्म कुनता होता तो, र At An Angle 5, आनि हम अइ eleay Convert के शद गराएजे, तो महला x plus j y मादे, बरो बरे, आता ही तो गिवन डेटा मादे तो महला 10 at an angle 36.86 ही value दिलिया है, बरो बरे, मंझे r equal to की जाला value आली 10 and 5 equal to की ती value है 36.86, जर रहे दोन equations आपन compare के लिए तर, यह आँ काया करें चे, next आता x find out करें चे, x component चे अबस एकसा formula का होता, x equal to काया तो तो आपन r cos 5, okay, r ची value महीते यह आप ते लाख किती है, 10 into cos महीते, cos 5 ची value किती, 36.86, आता ही solve के जाद किती ही लेचा, हे पन तुम्ही calcium मेदे solve करो शुकता, 10 into cos 36.86, okay, हे solve के लेचे value किती हाली, 8.0010, okay, हे जाला x component, आता next काया करें चे, आता y component find out करें, y equal to formula काया होता, r sin 5, आनि r equal to sin 5, चाहिते काया, r ची value पराद किती होती है, 10.10 into sin, आनि 5 ची value होती, 36.86, okay, हे पराद solve के लेचे लेचे लेचे, हे आला आपला 5.9986, okay, मंझे y ची वाल्यू की त्या आली 6 मंझे final answer काया आपला 10 at an angle 36.86 हेला जर आपंका note के लग त्यते sensor की त्या आपला x component की त्या होता 8.0010 मंझे near about each value की जाली 8 जा है plus j next y component की त्या 5.9986 मंझे हे पन आप्रप्रप्रमेट की त्या 6 है आप यवा लेक्टेंगल लेखने तक के लिए परप्रप्रिक त्याहिए तक तोम्हाला solve करता है थेंक्यू